इस वार कैसा रहा है बजट किया केना है बजट एक बिलेंस बजट कह सकते हैं इसको और मेरा मानना यह है कि इस तरीक़े के बजट कभी-कभी देखने को नतीब होती है इसमें जितने भी लोग टेक्श किस लैठ से सबसे जएदा जो लोग परिशान होते हैं से होते हैं आज जो भी परिशानी रही है लोगों में क्यों कि टेक्स मतलब हो गया सारा ओनलाइन जैसे पोर्टल पर आना सब कुछ होना इसमें पहले हमारे एजुकेटेड लोग ज्यादा नहीं होते थे आज तो चलो बच्चों की यूग आ गया यह सब एजुकेशन में आ तो ऑनलाइन देखना समझना आज डर लगने लगा था लोगों को कि हम कैसे देखेंगे अपना टेक्स क्या देखेंगे लेकि इन्हों ने इसको इतना बेलेंस कर दिया इंकम बढ़ जाए घट जाए तब भी कोई दिक्कत नहीं है अब तो और टेक्स का सलेब इतना कवर्मेंट फिरी देती थी उस पर कोई रुकावाट नहीं की उनको जोकोतियों दिया है जबकि वो कम हो सकता था लेकिन कवर्मेंट ने फिर भी उनको पूरा किया है यानि हर बर्ग को देखते हुए उन्होंने एक बेलेंस बजट बनाया है जिसमें किसी को कोई भी नुक बहुत अच्छी चीज़ है जल्दी के सॉल होगा तो आदमी आगे ग्रोथ अच्छा करेगा मेरे साफ से टेक्स जो इनका स्लेव है जो इन्होंने बनाई है बजट में जितनी हर पेरामेटर ओके हैं मैं इनको अपने दिल से धन्यवाद देना चाहूंगा तरकार को मैं विज अजय अग्रवाल अद्दक चलिकर स्राफा कमेटी इस बार का जो बजट है एक तो मध्यमवर के लिए थोड़ा राहत देने वाला है गोवर्मेंट ने टेक्स में रिवेट दी है उससे मध्यमवर्गी को थोड़ा इसमें राहत पहुंचेगी दूसी बात अगर विशे के दूटी करिए गौउर्मेंट ने इससे एक तो और गोल्ड की इसमेलिंग रुकेगी जो की देश की अर्थ्विवस्था के लिए नुक्सान दायेकर और व्यपार के लिए नुक्सान दायेकर तो यह सरकार का एक सरहनीय कदम है जो इन्होंने गोल्ड पैसे एक्साइज से सेस था उसको भी घटा दिया गया है तो कुल मिलाकर स्राफ़ाइब साहियों को रहात देने वाला बजट है मैं रमेश कुमार हो रहा है अध्यच मदागिट व्यपार मंडल बजट वारे में यही कहना है कि अच्छा बजट दिया है सबके लिए फाइदेमंद है कोई माइन समान युवा व्यपारी माविरगंच अलिगर मुद्धी सरकार का साथ मावजट जो पेश वाइस बहुत बढ़िया हुआ सीतरमण के देवरा इसमें हमारे खैद्धान के प्रती प्रती कि उसमें जीएस्टी नहीं लगा इसमें बहुत बढ़िया रहा हला अधा उड़ा घ कर दिया वह बहुत बढ़िया रहा है हमारे सरकार ने इससे हमें रात की मिले गई और इससे जो युवा व्यपारी है वह भी से जुड़ेंगे